Hello buddies, NCERT line by line में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं Dr. Hariom Gangwar और बच्चों आज हम यूनिट नंबर सेवन स्टार्ट करने वाले हैं, बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर। इसमें तीन चैप्टर पढ़ने हैं, human health and disease, strategies for enhancement in food production and microbes in human welfare. छोटे-छोटे टॉपिक हैं, क्वेश्चन आते हैं काफी ज्यादा। इस यूनिट से करीब दस बारह सवाल आपके NEET में पूछे जाते हैं। तो आज हम पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे, that is human health and disease. अब इसके पहले कुछ बातें हम लोग जान लेते हैं एम एस स्वामीनाथन के बारे में। एम एस स्वामीनाथन को कहते हैं father of green revolution in India. ठीक है, इन्होंने हमारे देश में हरित क्रांति को उसके चरम पे पहुंचाया। इन्होंने lab to land programme, food security programme को इनिशिएट किया। इनको पद्म भूषण अवार्ड दिया गया भारत सरकार के द्वारा। ठीक है, एम एस स्वामीनाथन की बात करें तो इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट में इन्होंने डेवलप की short duration high yielding varieties of rice including scented basmati rice. साथ ही इन्होंने नॉर्मन बोरलॉग की मदद के द्वारा इंडिया में मैक्सिकन वेराइटीज ऑफ वीट को इंट्रोड्यूस किया था। क्लियर, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब चैप्टर हमारा है human health and disease, important chapter है बेटा। बीमारियों के बारे में मेनली यहाँ पर हम बात करते हैं ना। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले बात करते हैं गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस के बारे में। देखिए जरा इसको, गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस। तो गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस जो दी गई थी बेटा वो हिप्पोक्रेट और इंडियन आयुर्वेद सिस्टम के द्वारा दी गई, ब्लैक बाइल का कॉन्सेप्ट दिया गया। अब गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस को डिस्प्रूव कर दिया विलियम हार्वे ने। विलियम हार्वे ने ब्लड सर्कुलेशन को डिस्कवर किया था और इन्होंने डिसप्रूव किया गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस को। ठीक है, अब देखिए जरा जो जो मेन मेन बातें वो हम लोग यहाँ पर याद करेंगे। ठीक है, हेल्थ का मतलब क्या है? हेल्थ का मतलब ये नहीं कि कोई बीमारी नहीं बॉडी में। हेल्थ का मतलब है state of complete physical, mental and social well being. ठीक है, अब बात करते हैं डिजीज के बारे में। डिजीज का मतलब ये है कि अगर हमारी बॉडी का कोई ऑर्गन या एक से ज्यादा ऑर्गन या कोई सिस्टम सही तरीके से काम नहीं कर रहा, उसके साइन और सिम्टम नजर आए तो हम बीमार हो गए हैं। डिजीज दो तरह की होती है, infectious and non infectious. Infectious disease उन्हें कहते हैं जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में आसानी से ट्रांसमिट हो जाती हैं, जैसे कॉमन कोल्ड की बात करें, एड्स की बात करें, है ना, निमोनिया की बात करें, टाइफाइड की बात करें, सब इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं और इसमें से एड्स से फैटल डिजीज़ है। नॉन इन्फेक्शियस डिजीज उन्हें कहते हैं जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट नहीं होती हैं। इनमें कैंसर की बात करें, कैंसर एक नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है जो मेजर कॉज डेथ का है। ड्रग और अल्कोहल अब्यूज भी हमारे हेल्थ को पूरी तरीके से प्रभावित करते हैं। अब ह्यूमन में कुछ डिजीजेस के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। डिजीज कॉजिंग जो ऑर्गेनिज्म होते हैं बेटा, उन्हें पैथोजन कहा जाता है। ज्यादातर जो पैरासाइट होते हैं वो पैथोजन की तरह काम करते हैं, ठीक है। सबसे पहली जो बीमारी हमारे पास है वो है टाइफाइड। टाइफाइड कॉज करता है साल्मोनेला टाइफी नाम का बैक्टीरिया और ये बैक्टीरिया स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर करता है कंटामिनेटेड फूड और वाटर के द्वारा और ब्लड के द्वारा माइग्रेट करके दूसरे ऑर्गन में बॉडी के पहुँचता है, ठीक है। अब यहाँ पर सस्टेन्ड हाई फीवर सिम्टम है 39 टू 40 degree Celsius. Normal body temperature 37 degree होता है। Weakness, stomach pain, constipation, headache और लॉस ऑफ एपेटाइट होता है। अगर सीवियर केस की बात करें तो इंटेस्टाइनल परफोरेशन, आंत में छेद हो जाएगा और डेथ हो जाएगी। टाइफाइड फीवर को कंफर्म किया जाता है विडॉल टेस्ट के द्वारा, बहुत इंपॉर्टेंट है विडॉल टेस्ट से। और मैरी मेलॉन नाम की एक कुक थी जिसको टाइफाइड मैरी भी कहते हैं, ये कुक थी और ये टाइफाइड की कैरियर थी जिसने बहुत सालों तक लोगों में बीमारी को फैलाया। अब निमोनिया की बात करें, निमोनिया भी बैक्टीरियल डिजीज है। स्ट्रेप्टोकॉकस निमोनिया और Haemophilus influenzae bacteria pneumonia cause करते हैं। निमोनिया इन्फेक्ट करता है एल्वेलाई को, ठीक है। अब एल्वेलाई जो होती है, जब उनमें इन्फेक्शन हो जाता है तो वहां पर फ्लूइड भर जाता है जिससे सीवियर प्रॉब्लम होती है रेस्पिरेशन में। सिम्टम की बात करें तो सिम्टम में फीवर, चिल, कफ और हेडेक आ जाएगा। सीवियर केसेस में लिप और फिंगर नेल ब्लूइश कलर के हो जाते हैं, ठीक है। हेल्दी पर्सन में बीमारी कैसे पहुँचती है इन्फेक्टेड पर्सन से? ये पहुँचती है इनहेलिंग द ड्रॉपलेट, इसके अलावा शेयरिंग ग्लासेस, यूटेंसिल मतलब बर्तन को शेयर करने से, इसके अलावा डिसेंट्री, प्लेग, डिप्थीरिया, ये भी बैक्टीरियल डिजीजेस के एग्जाम्पल हैं। अब कॉमन कोल्ड की बात करें, ये वायरल डिजीज है बेटा, है ना। राइनो वायरस ये कॉमन कोल्ड नाम की, सर्दी जुकाम नाम की डिजीज कॉज करता है। ये नोज और रेस्पिरेटरी पैसेज को इन्फेक्ट करता है लेकिन लंग को इन्फेक्ट नहीं करता, ये इंपॉर्टेंट है। सिम्टम की बात करें तो nasal congestion, nasal discharge, sore throat, hoarseness, cough, headache और टायर्डनेस यानी थकावट होती है। तीन से सात दिन में बीमारी अपने आप खत्म हो जाती है। यहाँ पर जो ड्रॉपलेट है उसके द्वारा बीमारी फैलती है, है ना। इसके अलावा कंटामिनेटेड ऑब्जेक्ट जैसे pen, books, cup, door knob, computer keyboard, mouse, इनसे भी बीमारी ट्रांसमिट होती है इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन में।
मलेरिया की बात करें बेटा तो ये प्रोटोजोअन डिजीज है। प्लाज्मोडियम नाम का एक टाइनी प्रोटोजोअन है जो डिजीज कॉज करता है। प्लाज्मोडियम की अलग अलग जातियां, Plasmodium vivax, Plasmodium malaria, Plasmodium falciparum, ये डिफरेंट टाइप के मलेरिया कॉज करती हैं। और इनमें जो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम से मलिग्नेंट मलेरिया होता है, ये बहुत ही सीरियस है और जानलेवा भी हो सकता है, जानलेवा भी हो सकता है। अब अगर हम प्लाज्मोडियम की बात करें तो प्लाज्मोडियम ह्यूमन बॉडी में स्पोरोजॉइट के फॉर्म में एंटर करता है। स्पोरोजॉइट इन्फेक्शियस स्टेज होती है। फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो के बाइट करने की वजह से जो स्पोरोजॉइट होते हैं वो ह्यूमन की बॉडी के अंदर जाते हैं। ये इनिशियली मल्टीप्लाई करते हैं लीवर सेल में और उसके बाद अटैक करते हैं आरबीसी के ऊपर और आरबीसी को रप्चर कर देते हैं। जब आरबीसी रप्चर होती है बेटा तो आरबीसी का रप्चर होने की वजह से एक टॉक्सिक सब्सटेंस हीमोजोइन निकलता है, जिसकी वजह से चिल और फीवर आता है और ये फीवर तीन से चार दिन के बाद रिपीट करता है। अब जब कोई फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो किसी इन्फेक्टेड पर्सन को काटती है तो ये जो पैरासाइट हैं मॉस्किटो की बॉडी के अंदर जाते हैं और उनके अंदर डेवलपमेंट होता है। ये पैरासाइट मल्टीप्लाई करते हैं और स्पोरोजॉइट का फॉर्मेशन करते हैं जो मॉस्किटो के सलाइवरी ग्लैंड में स्टोर हो जाते हैं। और जब ये मॉस्किटो किसी हेल्दी पर्सन को बाइट करती है तो स्पोरोजॉइट उसकी बॉडी में इंट्रोड्यूस हो जाते हैं और ये पूरी कहानी फिर रिपीट होती है। अब जो प्लाज्मोडियम है इसको दो होस्ट की रिक्वायरमेंट होती है, ह्यूमन एंड मॉस्किटोज अपनी लाइफ साइकिल को पूरी करने के लिए। और जो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो है ये प्लाज्मोडियम के वेक्टर की तरह भी काम करती है, है ना। कुछ चीजें फिगर में भी दिखाई गई जो मैं आपको यहाँ पर याद कराना चाहूंगा, ठीक है। क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है, देखो यहाँ पर अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए सेक्सुअल स्टेजेस जिनको गैमेटोसाइट कहते हैं, तो ये ह्यूमन आरबीसी में डेवलप होती हैं, क्लियर। दूसरा point, fertilization and development take place in mosquitoes gut, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो फर्टिलाइजेशन होता है प्लाज्मोडियम में वो मॉस्किटो के गट में होता है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर अमीबिक डिसेंट्री या अमीबियासिस के बारे में। अमीबिक डिसेंट्री या जो अमीबियासिस नाम की डिजीज है एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के द्वारा होती है, ये भी प्रोटोजोन पैरासाइट है। इसके जो सिम्टम है उसमें कॉन्स्टिपेशन, कब्ज, एब्डोमिनल पेन, क्रैम्प्स, क्रैम्प्स मतलब ऐठन होगी, stool with excess mucus and blood clot. House fly mechanical carrier होती हैं जो कि कंटामिनेटेड फूड और वाटर के द्वारा एक बीमार, इस बीमारी को हेल्दी पर्सन तक पहुंचाने का काम करती हैं, कंटामिनेटेड वाटर एंड फूड। अब एस्केरियासिस की बात करें बेटा, ये एस्केरिस से बीमारी होती है। एस्केरिस एक कॉमन राउंड वर्म है, है ना। और एस्केरियासिस की बात करें बेटा तो ये इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल डिजीज है। सिम्टम की बात करें तो internal bleeding, muscular pain, fever, anaemia, blockage of intestinal passage. ये बीमारी भी कंटामिनेटेड फूड और वाटर के द्वारा ही फैलती है। इसके अलावा एक और वर्म है फाइलेरिया वर्म। फाइलेरिया वर्म है उचरेरिया, और उचरेरिया से जो बीमारी होती है उसे कहते हैं एलिफेंटियासिस या फाइलेरियासिस।
उचरेरिया की दो जातियां, उचरेरिया बैंक्रॉफ्टाई और उचरेरिया मैलाई। ये जनरली डेवलप होते हैं बेटा लोअर लिम्ब में, लोअर लिम्ब में, ठीक, लोअर लिम्ब के लिम्फेटिक वेसल में डेवलप होते हैं, जेनाइटल ऑर्गन को भी अफेक्ट करते हैं और फीमेल मॉस्किटो वेक्टर के द्वारा, खासतौर से क्यूलेक्स जो मॉस्किटो उसके द्वारा ये ट्रांसफर होते हैं इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन में। फन, फंगल डिजीज की बात करें बेटा तो रिंग वर्म्स फंगल डिजीज है, जिसे दांत खात खुजली के नाम से जानते हो। तो फंजाई के तीन जनरा आपको याद करने, माइक्रोस्पोरम, ट्राइकोफाइटॉन और एपिडर्मोफाइटॉन, जो रिंग वर्म्स कॉज करते हैं। और जो रिंग वर्म है बेटा, इसमें अगर हम सिम्टम की बात करें तो ड्राई स्केली लेजन बनते हैं स्किन के ऊपर, नेल के ऊपर या स्काल्प के ऊपर, और इन लेजन में बहुत ज़्यादा खुजली होती। खुजली होना अच्छी बात है, लेकिन ज़्यादा खुजली अच्छी बात नहीं है। हीट और मॉइस्चर जो होता है ये फंजाई को ग्रो करने में मदद करता है। अब जो रिंगवर्म हैं ये जनरली एक्वायर होते हैं सॉइल के द्वारा या फिर जो इन्फेक्टेड पर्सन उसके टॉवेल या उसके कपड़ों को या उसके कॉम्ब या कंघे को यूज करने से भी बीमारी फैलती है। अब यहाँ पर कुछ बातें आपको मैं बताऊंगा जो ध्यान रखिएगा। जैसे अगर हम बात करें कंटामिनेटेड फूड और वाटर से, तो कौन कौन सी बीमारी फैलती है? टाइफाइड, अमीबियासिस और एस्केरिसिस से कंटामिनेटेड फूड और वाटर से फैलती है। एयरबॉर्न डिजीज की बात करें तो एयरबॉर्न डिजीज में निमोनिया और कॉमन कोल्ड आ जाएंगे। इसी तरह से अगर हम बात करें वेक्टर बॉर्न डिजीज के बारे में, वेक्टर बॉर्न डिजीज, तो वेक्टर बॉर्न डिजीज में हमारे पास यहाँ पर आ जाएंगी, यहाँ देखिए वेक्टर बॉर्न डिजीज में आ जाएंगी डेंगू, चिकनगुनिया, मलेरिया और फाइले, फाइलेरिया। मलेरिया, फाइलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया ये इंसेक्ट वेक्टर के द्वारा फैलती हैं, जिनमें malaria female anopheles mosquito, filaria female culex mosquito और जो डेंगू और चिकनगुनिया फीमेल एडीज मॉस्किटो के द्वारा फैलती हैं। तो मलेरिया, फाइलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया चार वेक्टर बॉर्न डिजीज हो जाएंगी बेटा। अब गंबूशिया की बात करें बेटा तो गंबूशिया को मॉस्किटो फिश कहा जाता है। ये मॉस्किटो के लार्वा को खाती है और इसलिए इसका बहुत इंपॉर्टेंस है मॉस्किटो की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में। अब वैक्सीन के यूज के द्वारा हमने कुछ बीमारियों को पूरी तरीके से खत्म कर दिया है, जैसे स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स अब किसी को दुनिया में नहीं होता है। और अगर हम पोलियो की बात करें, डिप्थीरिया, निमोनिया और टेटनस, तो इनको काफी हद तक कंट्रोल किया जा चुका है वैक्सीन के यूज के द्वारा। अगला जो टॉपिक हमारे पास है that is the immunity. Immunity की अगर बात करें तो इम्यूनिटी वो एबिलिटी है जिससे हम अपनी बॉडी को बीमारियों से बचाते हैं, ठीक है। तो इम्यूनिटी दो तरीके होती है, एक इन्नेट इम्यूनिटी, दूसरी एक्वायर्ड इम्यूनिटी। जो इन्नेट इम्यूनिटी है, इन्नेट इम्यूनिटी नॉन स्पेसिफिक होती है, ये जन्म से प्रेजेंट होती है और ये बैरियर बना के काम करती है। चार तरह के बैरियर यहाँ पर हैं, physical, physiological, cellular and cytokine barrier. Physical barrier में स्किन आ जाएगी और म्यूकस कोटिंग आ जाएगी। म्यूकस कोटिंग कहाँ पर? रेस्पिरेटरी, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट और यूरोजेनाइटल ट्रैक्ट हो जाएगा।
फिजियोलॉजिकल बैरियर में क्या जाएगा? Acid in the stomach, saliva in the mouth and tear from eyes. Cellular barrier में क्या जाएंगे? डब्ल्यूबीसीज आ जाएंगी, खासतौर से पीएमएनएल पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट, ये एक्चुअली न्यूट्रोफिल हैं, और इसके अलावा मोनोसाइट हो जाएंगी। नेचुरल किलर सेल होंगी जो कि एक टाइप की लिम्फोसाइट हैं, और टिश्यू में जो मैक्रोफेजेस होती हैं वो फैगोसाइटोसिस करने का काम करती हैं। साइटोकाइन बैरियर की बात करें तो वायरस इन्फेक्टेड सेल सिक्रीट करती हैं प्रोटीन को जिन्हें इंटरफेरॉन कहते हैं, और ये नॉन इन्फेक्टेड सेल को वायरल इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं, तो इंटरफेरॉन साइटोकाइन बैरियर में आ जाएंगे। एक्वायर्ड इम्यूनिटी की बात करते हैं बेटा, तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो होती है ये स्पेसिफिक टाइप का डिफेंस होता है, इनमें मेमोरी पाई जाती है। जब पहली बार पैथोजन से सामना होता है बॉडी का तो जो रिस्पॉन्स आता है वो प्राइमरी रिस्पॉन्स कहलाता है, जो कि लो इंटेंसिटी का होता है। लेकिन उसके बाद जब पैथोजन से मुठभेड़ होती है तो सेकेंडरी या एनामेस्टिक रिस्पॉन्स आता है जो कि बहुत ही तेज होता है। अब जो प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्सेज होते हैं वो दो हेल्पर, दो स्पेशल लिम्फोसाइट के द्वारा होते हैं, B lymphocyte and T lymphocyte, जिनको हम पढ़ चुके हैं बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन में। बी लिम्फोसाइट एंटीबॉडी प्रोड्यूस करती है बेटा, और एंटीबॉडी की बात करें तो एक एंटीबॉडी मॉलिक्यूल में चार चेन होती है, दो हैवी चेन और दो लाइट चेन, ये आपको दिखाई गई, इसीलिए एंटीबॉडी को एच टू एल टू से रिप्रेजेंट किया जाता है। हैवी और लाइट चेन के बीच में एंटीजन बाइंडिंग साइट पाई जाती है, किधर? एन टर्मिनल की तरफ आप देख सकते हैं ना। और जो हैवी चेन आपस में होती हैं वो डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़ी होती हैं, हैवी और लाइट चेन भी डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा आपस में अटैच होती हैं, ठीक है। टी लिम्फोसाइट जो होती है वो एंटीबॉडी नहीं बनाती, लेकिन एंटीबॉडी बनाने में हेल्प जरूर करती हैं, एंटीबॉडी बनाने में हेल्प जरूर करती हैं। तो एक एंटीबॉडी में चार पेप्टाइड चेन होती है, दो हैवी चेन और दो लाइट चेन होती है, इसीलिए एंटीबॉडी को एच टू एल टू से रिप्रेजेंट किया जाता है। अब जो एंटीबॉडीज हैं उसमें I G A, I G M, I G E, I G G आती हैं। अब ये जो एंटीबॉडीज हैं बेटा, इनसे जो इम्यूनिटी हमें मिलती है उसे ह्यूमोरल इम्यूनिटी या ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स के नाम से जाना जाता है। और जो टी लिम्फोसाइट होती है बेटा, ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड करने का काम करती है, सीएमआई। और सीएमआई जो होता है बेटा, ये ऑर्गन को रिजेक्ट करता है, ठीक है। ट्रांसप्लांटेड ऑर्गन को रिजेक्ट करने का काम कौन करता है? सीएमआई करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट, खूब पूछा जाता है। Cell mediated immune response is responsible for graft rejection. और ग्राफ्ट रिजेक्शन से बचाता कौन है? साइक्लोस्पोरिन ए बचाता है। अब बात करते हैं active and passive immunity. Active immunity की अगर बात करें तो एक्टिव इम्यूनिटी इन्फेक्शन होने के बाद डेवलप होता है और पैसिव इम्यूनिटी इन्फेक्शन होने के पहले ही हम डेवलप कर लेते हैं, ठीक है। तो पैसिव इम्यूनिटी में क्या करते हैं, रेडीमेड एंटीबॉडी जो होती हैं वो पर्सन को डायरेक्टली दी जाती हैं बीमारी से बचने के लिए। जैसे अगर हम कोलेस्ट्रम की बात करें, कोलेस्ट्रम येलोइश फ्लूइड होता है जो माँ सिक्रीट करती है बच्चे के जन्म के बाद कुछ दिनों तक। इसमें अबंडेंट एंटीबॉडीज आईजीए पाई जाती है जो बच्चे को बीमारियों से बचाती हैं। तो बच्चे को बनी बनाई एंटीबॉडीज माँ से मिल रही है, यानी पैसिव इम्यूनिटी हो जाएगी, है ना। इसी तरह से जो बच्चा होता है, फीटस होता है, इसको अपनी माँ से एंटीबॉडीज मिलती है प्लेसेंटा के थ्रू, और ये भी पैसिव इम्यूनिटी का एग्जाम्पल। तो कोलेस्ट्रम हो गया, प्लेसेंटा से जो एंटीबॉडीज मिलती हैं वो भी, अ, पैसिव इम्यूनिटी का एग्जाम्पल हो जाएगा बेटा। अब वैक्सीनेशन एंड इम्यूनाइजेशन की बात करते हैं। जो वैक्सीनेशन या इम्यूनाइजेशन का, अ, कॉन्सेप्ट है, प्रिंसिपल है, ये बेस्ड है मेमोरी पर, ये मेमोरी के कॉन्सेप्ट पर आधारित बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पर टिटनेस के केस में, तो टिटनेस के केस में पर्सन को डेडली माइक्रोब से यानी क्लॉस्ट्रीडियम टिटैनी से बचाने के लिए प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज बॉडी के अंदर इंजेक्ट करते हैं, जिसे एंटीटॉक्सिन कहते हैं। और ये जो एंटीटॉक्सिन है इसमें प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज होती है, यानी ये पैसिव इम्यूनाइजेशन का एग्जाम्पल हो जाएगा। इसी तरह से स्नेक बाइट के केस में अगर किसी को सांप काट ले तो उस केस में प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज हम देते हैं, अ, स्नेक वेनम के अगेंस्ट, और ये भी पैसिव इम्यूनाइजेशन का एग्जाम्पल हो जाएगा। क्लियर। अब रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के द्वारा बैक्टीरिया और ईस्ट में नई एंटीबायोटिक एंटी, अ, नई वैक्सीन बनाई जा रही हैं। जैसे अगर हम हेपेटाइटिस बी वैक्सीन की बात करें तो इसको ईस्ट में बनाया गया है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज करके। इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। एलर्जी की बात करते हैं बेटा, तो एलर्जी की अगर हम बात करें तो this is exaggerated response of immune system to certain antigen present in environment is called allergy. जो सब्सटेंस एलर्जी कॉज करते हैं उन्हें एलर्जेंस के नाम से जाना जाता है, जो सब्सटेंस एलर्जी कॉज करते हैं उन्हें एलर्जेंस के नाम से जाना जाता है। और जो एंटीबॉडी प्रोड्यूस होती है वो आईजीई टाइप की होती है एलर्जी में, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। कॉमन एलर्जन की बात करें तो माइट इन डस्ट, पॉलन और एनिमल डेंडर ये कॉमन एलर्जन हो जाते हैं। सिम्टम की बात करें तो sneezing, watery eyes, running nose, difficulty in breathing, ये कुछ सिम्टम हो जाएँगे एलर्जिक रिएक्शन के। और एलर्जी जो होती है due to release of chemical like histamine and serotonin from mast cell. Example की अगर बात करें बेटा तो एग्जाम्पल यहाँ पर जैसे अस्थमा, अस्थमा एक टाइप की एलर्जी ही होती है, अस्थमा एक टाइप की एलर्जी होती है और अस्थमा की बात हम कर चुके हैं। और पार्थेनियम के पॉलन ग्रेन भी तो एलर्जी कॉज करते हैं, ये भी हमने पढ़ा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट में। ऑटो इम्यूनिटी की बात करते हैं, ऑटो इम्यूनिटी की बात करें बेटा तो ऑटो इम्यूनिटी में जो बॉडी अपनी ही सेल पे अटैक कर देती है ना, बॉडी अटैक सेल्फ सेल, इसे ऑटो इम्यून डिजीज कहा जाता है। जैसे रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो गया या मायस्थीनिया ग्रेविस की बात करें, ये ऑटो इम्यून डिजीज है।
अब बात करते हैं immune system in the body. हमारा जो इम्यून सिस्टम उसके चार पार्ट हैं, lymphoid organ, lymphoid tissue, lymphoid cell and the antibodies. अब इनमें अगर हम लोग बात करें बेटा, जो हमारा इम्यून सिस्टम है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एलर्जिक रिएक्शन में, ऑटो इम्यून डिजीज में और ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में। अब लिम्फॉइड ऑर्गन की बात करें तो बेटा लिम्फॉइड ऑर्गन दो तरह के, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी में बोन मैरो और थाइमस आ जाएगा, और अगर हम सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन की बात करते हैं तो सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में कौन-कौन आ जाएगा, स्प्लीन आ जाएगी, lymph node, tonsil, Peyer patches of small intestine and appendix आ जाएगा। ठीक है, अब जो बोन मैरो है ये मेन लिम्फॉइड ऑर्गन है जहां पर सारी ब्लड सेल प्रोड्यूस होती है, सारी ब्लड सेल आरबीसी, डब्ल्यूबीसी है ना, प्लेटलेट, सारी ब्लड सेल प्रोड्यूस होती हैं। थाइमस की अगर बात करें बेटा तो थाइमस जो है ये हार्ट के नजदीक होता है, beneath the breast bone. Breast bone किसको कहते हैं, स्टर्नम को कहते हैं। थाइमस का साइज जन्म के समय काफी बड़ा होता है, लेकिन इसका साइज उम्र के साथ घटता चला जाता है और इसीलिए ओल्ड एज में पर्सन का जो इम्यून सिस्टम है वो वीक हो जाता है। ये बात हम पहले भी कर चुके हैं। ठीक है, अब ये जो स्प्लीन है, स्प्लीन की बात करें बेटा तो स्प्लीन एक लार्ज बीन शेप्ड ऑर्गन है। इसके अंदर लिम्फोसाइट और फैगोसाइट पाई जाती हैं। ये ब्लड को फिल्टर करने का काम करता है। स्प्लीन लार्ज रिजर्वायर है आरबीसी का, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब लिम्फ नोड की बात करें बेटा तो लिम्फ नोड जो पैथोजन होते हैं उनको ट्रैप करने का काम करते हैं। इसके अलावा अगर हम, अ, बात करते हैं टिश्यू के बारे में तो लिम्फॉइड टिश्यू में एग्जाम्पल हमारे पास है बेटा mucosa associated lymphoid tissue MALT. MALT हमारी बॉडी में जितना लिम्फॉइड टिश्यू उसका 50% होता है और ये कहाँ पर पाया जाता है, रेस्पिरेटरी, डाइजेस्टिव और यूरोजेनाइटल ट्रैक्ट की लाइनिंग में आपको मिलेगा, इसलिए इसका नाम है म्यूकोसा एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू। अगली बीमारी हमारे पास है एड्स। एड्स का मतलब है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, मतलब ये इम्यून सिस्टम की डेफिशिएंसी है और ये कंजेनाइटल डिजीज नहीं है। सिंड्रोम का मतलब होता है ग्रुप ऑफ सिम्टम। एड्स को पहली बार रिपोर्ट किया गया 1981 में और पिछले 25 सालों में 25 मिलियन लोग इस बीमारी से मारे जा चुके हैं। ठीक है, एड्स जो होता है बेटा ये ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस यानी एचआईवी के द्वारा होता है। एचआईवी रेट्रोवायरस से बिलोंग करता है, है ना, और इसमें जो एनवेलप होता है बेटा उसके अंदर आरएनए जेनेटिक मटेरियल होता है। ट्रांसमिशन एचआईवी का कैसे होता है, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के द्वारा, transfusion of contaminated blood and blood product, sharing of infected needle and syringe, खासतौर से इंट्रावेनस ड्रग एब्यूजन नशेड़ियों में, और इन्फेक्टेड मदर से उसके बच्चे को प्लेसेंटा के थ्रू हो सकता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर अगर हम एचआईवी की बात करें बेटा तो यहाँ पर जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है, इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है यानी इन्फेक्शन होने और एड्स के सिम्टम दिखाई देने में कई महीने से कई साल लग जाते हैं। यूजुअली 5 से 10 साल का यहाँ पर इंक्यूबेशन पीरियड होता है। जो एचआईवी है बेटा ये हमारी बॉडी के हेल्पर टी लिम्फोसाइट के ऊपर और मैक्रोफेजेस पर अटैक करता है। मैक्रोफेजेस और हेल्पर टी लिम्फोसाइट पर अटैक करता है और उनको डिस्ट्रॉय करता है, ठीक है, और इसीलिए और मैक्रोफेजेस के अंदर मल्टीप्लाई करता है, इसलिए मैक्रोफेजेस को एचआईवी फैक्ट्री भी कहा जाता है। एचआईवी हेल्पर टी लिम्फोसाइट पर अटैक करता है, उनके अंदर अपने नंबर को बढ़ाता है और उसके बाद हेल्पर टी लिम्फोसाइट को मार देता है। तो हेल्पर टी लिम्फोसाइट का जो नंबर होता है बेटा वो धीरे-धीरे कम होने लगता है और इस वजह से जो पर्सन है उसको बाउट्स ऑफ फीवर, बार-बार बुखार आता है, डायरिया हो जाता है और उसका वेट लॉस होता है। वेट लॉस ग्रेव डिजीज में हुआ था और यहाँ पर एड्स में हो रहा है। अब जब पर्सन में हेल्पर टी लिम्फोसाइट का नंबर कम हो जाएगा तो उसका इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा और इसकी वजह से उसमें अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन होने लगेगा, माइकोबैक्टीरियम का, वायरस का, फंजाई का और टॉक्सोप्लाज्मा। ये सब नॉर्मली बीमारी कॉज नहीं कर पाते हैं, लेकिन चूंकि पर्सन का इम्यून सिस्टम वीक हो गया इसलिए बाकी बीमारियां भी होने लगती हैं। अब एड्स के लिए जो टेस्ट है ये है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट, जैसे एलाइजा, इसका डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है। एड्स का ट्रीटमेंट एंटी रिट्रोवायरल ड्रग के द्वारा करते हैं जो पार्शियली इफेक्टिव है, यानी दवाइयां बहुत प्रभाव नहीं डालती हैं और इस बीमारी में डेथ निश्चित है। तो एड्स का कोई भी इलाज नहीं है, इसीलिए प्रिवेंशन ही ऑप्शन है। यहाँ पर हमारे देश में नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन यानी नाको और एनजीओज, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन लोगों को एजुकेट करते हैं कि इस बीमारी से कैसे बचा जाए। तो जैसे फैलता भी है उससे बच लो। कैंसर, कैंसर की बात करें तो कैंसर, अ, ये हमारे देश में इंडिया में एक मिलियन से ज्यादा, मतलब दस लाख से ज्यादा इंडियन हर साल कैंसर से सफर करते हैं। कैंसर दस लाख से ज्यादा लोगों को हो जाता है हर साल। अब कैंसर की बात करें बेटा तो कैंसर सेल में देखिए, नॉर्मल सेल में एक प्रॉपर्टी होती है कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की, और कैंसर सेल में ये प्रॉपर्टी लॉस्ट हो जाती है, जिसकी वजह से कैंसर सेल तेजी से डिवाइड करना शुरू कर देती हैं। हमारे जो ट्यूमर होते हैं बेटा वो दो तरह के ट्यूमर होते हैं, एक होता है बिनाइन ट्यूमर और एक होता है मैलिग्नेंट ट्यूमर। जो बिनाइन ट्यूमर होता है वो अपनी ओरिजिनल लोकेशन पे सीमित रहता, फैलता नहीं है। लेकिन जो मैलिग्नेंट ट्यूमर होता है, मैलिग्नेंट ट्यूमर एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन में फैलता है, जिससे मेटास्टेसिस कहा जाता है। तो बिनाइन ट्यूमर में मेटास्टेसिस नहीं पाई जाती, मैलिग्नेंट ट्यूमर में मेटास्टेसिस प्रॉपर्टी पाई जाती है, जो कि बहुत ही खतरनाक प्रॉपर्टी है। अब कॉजेस की बात करें, कैंसर के जो कॉजेज हैं उसमें जो भी कैंसर कॉज करेगा उन एजेंट को कार्सिनोजन कहेंगे, जैसे ionizing radiation, x-ray and gamma ray, और non ionizing radiation UV rays, ये कैंसर कॉज करते हैं। इसके अलावा जो टोबैको स्मोक के अंदर कार्सिनोजन होते हैं वो लंग कैंसर कॉज करते हैं। कैंसर कॉजिंग वायरसेस को ऑन्कोजेनिक वायरसेस कहते हैं, जिनके पास वायरल ऑन्कोजीन होते हैं, ये कैंसर कॉज करते हैं। नॉर्मल सेल के अंदर सेलुलर ऑन्कोजीन पाए जाते हैं, जिन्हें सी ऑन्क या प्रोटो ऑन्कोजीन कहते हैं, ये नॉर्मल सेल में होते हैं और जब ये एक्टिवेट हो जाते हैं तो नॉर्मल सेल को कैंसर सेल में बदल देते हैं। कैंसर डिटेक्शन एंड डायग्नोसिस की बात करते हैं।
तो कैंसर का जो डिटेक्शन है वो करते हैं बायोप्सी एंड हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज के द्वारा टिश्यू के केस में, और blood and bone marrow test करते हैं ल्यूकीमिया के केस में। ल्यूकीमिया में ब्लड और बोन मैरो टेस्ट किया जाता है। बायोप्सी में जो सस्पेक्टेड टिश्यू है उसका एक सेक्शन कट करते हैं और उसके बाद स्टेन करते हैं, एग्जामिन करते हैं माइक्रोस्कोप के द्वारा, जिसे हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडी के नाम से जाना जाता है। अब रेडियोग्राफी के द्वारा, जिसमें एक्सरे यूज करते हैं, सीटी कंप्यूटेड टोमोग्राफी और एमआरआई मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग के द्वारा भी हम इंटरनल ऑर्गन के कैंसर को डिटेक्ट करते हैं। जैसे सीटी स्कैन की बात करें तो इसमें एक्सरे को यूज करते हैं और ये थ्री डायमेंशनल इमेज देता है। एमआरआई की बात करें तो इसमें स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड और नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन यूज करते हैं और ये एक्यूरेट और सेफेस्ट टेक्निक है। एमआरआई एक्यूरेट और सेफेस्ट टेक्निक है कैंसर का पता लगाने के लिए। इसके अलावा जो एंटीबॉडीज होती हैं कैंसर स्पेसिफिक एंटीजन के अगेंस्ट, उससे हम कैंसर को डिटेक्ट कर सकते हैं। ठीक, और देखिए ट्रीटमेंट की बात करें बेटा, तो ट्रीटमेंट जो कैंसर का है वो कर सकते हैं सर्जरी के द्वारा, रेडियोथेरेपी के द्वारा, इम्यूनोथेरेपी के द्वारा और कीमोथेरेपी के द्वारा। रेडियोथेरेपी में क्या करते हैं, कैंसर सेल के ऊपर रेडिएशन डालते हैं जिससे कैंसर सेल मर जाती हैं। कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स जो होती हैं बेटा वो कैंसर सेल को किल करती हैं, लेकिन जो मेजॉरिटी ऑफ कीमोथेरेपेटिक ड्रग होते हैं उनके साइड इफेक्ट होते हैं हेयर लॉस एंड एनीमिया। ज्यादातर कैंसर का ट्रीटमेंट किया जाता है combination of surgery, radiotherapy and chemotherapy. और इम्यूनोथेरेपी की अगर बात करें तो यहाँ पर अल्फा इंटरफेरॉन एक बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर है और ये, आ, ये जो सब्सटेंस है अल्फा इंटरफेरॉन, ये एक्टिवेट करता है इम्यून सिस्टम को ताकि हमारा इम्यून सिस्टम ट्यूमर सेल को पहचान के उनको मार दे। अब बात करते हैं अल्कोहल एंड ड्रग एब्यूज के बारे में। जो ड्रग कॉमनली एब्यूज किए जाते हैं बेटा वो ओपियोइड है, कैनाबिनॉइड और कोका एल्कलॉइड हैं। ज्यादातर ड्रग फ्लावरिंग प्लांट से मिलते हैं, कुछ फंजाई से भी ऑब्टेन किए जाते हैं। जैसे ओपियोइड की बात करें तो ओपियोइड के जो रिसेप्टर होते हैं बेटा वो हमारे सीएनएस और जीआईटी में पाए जाते हैं। ओपियोइड से जो हमें हीरोइन मिलता है, हीरोइन को कॉमनली स्मैक कहते हैं, कॉमनली और केमिकली डाइस्टाइल मॉर्फिन है। ये white odourless bitter crystalline compound होता है और ये मॉर्फिन के स्टाइलेशन से मिलता है। और मॉर्फिन किससे मिलता है? मॉर्फिन मिलता है लेटेक्स ऑफ पॉपी प्लांट। ये पॉपी प्लांट के लेटेक्स से मिलता है और पॉपी प्लांट का साइंटिफिक नेम पेपावर सोमनीफेरम है। जनरली इनको स्नॉर्टिंग या इंजेक्शन के द्वारा यूज किया जाता है और हेरोइन डिप्रेसेंट है जो बॉडी के फंक्शन को स्लो करता है। कैनाबिनॉइड की बात करते हैं तो कैनाबिनॉइड जो होते हैं बेटा ये इनके रिसेप्टर पाए जाते हैं मेनली ब्रेन में। कैनाबिनॉइड ऑब्टेन होते हैं inflorescence of plant cannabis sativa से।
और फ्लावर टॉप, लीव्स, रेजिन को अलग अलग कॉम्बिनेशन में मिलाने से मारिजुआना, हसीस, चरस और गांजा बनता है। नॉर्मली इनको इनहेलेशन या ओरल इंजेक्शन के द्वारा यूज किया जाता है और ये अफेक्ट करते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम ऑफ बॉडी को। कैनाबिनॉइड की बात करें तो आज के समय में जो कैनाबिनॉइड हैं इनका एब्यूज स्पोर्ट पर्सन, खिलाड़ी के द्वारा अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए किया जाता है। अब कोका एल्कलॉइड या कोकीन की बात करें तो ये कोका प्लांट एरिथ्रोजाइलम कोका से ऑब्टेन किया था, जो कि नेटिव है साउथ अमेरिका का। ये इंटरफियर करता है न्यूरोट्रांसमीटर डोपामिन को ट्रांसपोर्ट करने में। कोकीन को कॉमनली कोक या क्रैक कहा जाता है और यूजली स्नर्टिंग के द्वारा इनका यूज किया जाता है। इनका स्टिमुलेटिंग एक्शन होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम के ऊपर और ये, अ, सेंस ऑफ यूफोरिया प्रोड्यूस करते हैं और increased energy, sense of euphoria and increased energy. Excessive doses में कोकीन हेलुसिनेशन कॉज करता है। एट्रोपा बेलाडोना और धतूरा, इनमें भी हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी पाई जाती है। ये धतूरा की आपको ब्रांच दिखाई गई है, ये लीफ आपको कैनाबिस सटाइवा की दिखाई गई है, ये कैनाबिनॉइड मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर आपको दिखाया गया है, ये पॉपी प्लांट आपको दिखाया गया और ये मॉर्फिन का केमिकल स्ट्रक्चर आपको दिखाया गया। तो ये फिगर भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिसमें ये धतूरा पूछा ही जा चुका है आपके NEET के एग्जाम में, ठीक है। अब कई सारी ड्रग ऐसी हैं जैसे बार्बिट्यूरेट, एम्फीटामिन, बेंजोडाइजेपिन, ये ऐसी ड्रग हैं जिनका यूज मेंटल इलनेस यानी डिप्रेशन और इंसोम्निया को दूर करने के लिए किया जाता है। इनको भी कई पर्सन एब्यूज करते हैं। मॉर्फिन एक वेरी इफेक्टिव सिडेटिव और पेन किलर है और इनका यूज उन पेशेंट में किया जाता है जिनमें सर्जरी की जाती है, लेकिन कई लोग मॉर्फिन को नशे के तौर पे भी यूज करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं स्मोकिंग के बारे में। ह्यूमन के द्वारा जो टोबैको का यूज करीब 400 साल से किया जा रहा है और टोबैको के अंदर, अ, एक केमिकल होता है निकोटीन, जो कि एक एल्कलॉइड है। निकोटीन स्टिमुलेट करता है एड्रिनल ग्लैंड को, जिससे एड्रेनालिन और नॉर एड्रेनालिन निकलता है ब्लड के अंदर और ये दोनों ब्लड प्रेशर को और हार्ट रेट को इंक्रीज कर देते हैं। स्मोकिंग की वजह से कैंसर ऑफ लंग हो जाता है, ठीक है, लंग का कैंसर, यूरिनरी ब्लैडर का कैंसर, थ्रोट कैंसर, इसके अलावा bronchitis, emphysema, coronary heart disease, gastric ulcer, ये सारी चीजें हो जाती हैं। और टोबैको की चीविंग की वजह से जो लोग तंबाकू चबाते हैं ना, गुटखा खाते हैं ना, उनको ओरल कैंसर या माउथ कैंसर होने के चांस भी रहते हैं। यानी 60 तरह के कैंसर होते हैं यहाँ पर। स्मोकिंग इंक्रीज करता है कार्बन मोनोऑक्साइड के कंटेंट को ब्लड में, जिससे हीम बाउंड ऑक्सीजन यानी ऑक्सी हीमोग्लोबिन का कंसंट्रेशन कम हो जाता है और इससे बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। अब बात करते हैं एडोलसेंस के बारे में। एडोलसेंस का मतलब है period between 12 to 18 year of age is called adolescence period, ठीक है। अब यहाँ पर बाकी जो टॉपिक आपको दिया गया, यहाँ ज्यादा सवाल आते नहीं, जो मेन मेन बातें हूँ मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें विड्रॉल सिंड्रोम के बारे में, तो विड्रॉल सिंड्रोम की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको क्या याद कर लेना है, विड्रॉल सिंड्रोम के जो सिम्टम होते हैं एंजाइटी, साइकनेस, नोजिया और स्वेटिंग आ जाएंगे, ठीक है। इसी तरह से जो immediate adverse effect of drug and alcohol abuse होंगे वो हैं reckless behaviour, vandalism and violence. अब जो पर्सन अल्कोहल को ज्यादा यूज करते हैं, अल्कोहल पीते हैं, है ना, अल्कोहल पीने की वजह से the chronic use of drug and alcohol damage nervous system and liver, liver cirrhosis हो जाता है, लीवर खराब हो जाता है दारू पीने से। और अगर कोई ड्रग और अल्कोहल को प्रेगनेंसी के दौरान फीमेल यूज कर रही है तो उसमें बच्चे को नुकसान पहुंचता है, मतलब यूज माँ कर रहे हो, नुकसान किसको पहुंचेगा, बच्चे को पहुंचेगा। कई सारी ड्रग का मिसयूज स्पोर्ट पर्सन के द्वारा अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए भी किया जाता है, खासतौर से नारकोटिक एनाल्जेसिक का, एनाबॉलिक स्टेरॉइड का, है ना, डायूरेटिक्स का और कुछ हार्मोन का यूज किया जाता है मसल की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए, लेकिन इनके भी बहुत खतरनाक साइड इफेक्ट होते हैं। तो प्रिवेंशन एंड कंट्रोल की बात करें बेटा, तो प्रिवेंशन एंड कंट्रोल में अवॉइड अनड्यू पीयर प्रेशर पहला पॉइंट, दूसरा है एजुकेशन एंड काउंसलिंग, तीसरा है seeking help from parent and peer, चौथा है लुकिंग फॉर डेंजर साइन और पांचवा है seeking professional and medical help, यानी इसको आप सेल्स से याद कर सकते हैं, सेल्स, सेल इसका कोड हो जाएगा। एस का मतलब seeking professional and medical help, A का मतलब avoid undue peer pressure, L का मतलब looking for danger sign, E for education and counselling, S for the seeking help from parent and peer. तो बाकी डिटेल यहाँ पर ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं क्योंकि सवाल यहाँ पर नहीं पूछा जाता है, लेकिन जो डिजीजेस आपको दी गई, डिजीज को जो सिम्टम दिए गए हैं, जो आपको यहाँ पर, अ, ड्रग्स दी गई हैं, ये सब आपसे पूछी जाती हैं। एड्स हो गया, कैंसर हो गया, इम्यूनिटी का टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस चैप्टर में, इम्यूनिटी और जो डिजीजेस आपको दी गई, डिजीजेस बहुत लिमिटेड NCERT में आपको दी गई हैं, यह अच्छे से पढ़ना है आपको। तो ये बेटा आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ है Human Health and Disease। अगली वीडियो में हम लोग आएंगे strategies for enhancement in food production के साथ में। तब तक अपनी पढ़ाई करते रहिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिए।